हेलो दोस्तों आपका स्वागत है हमारे स्विसी सक्सेस पॉइंट में तो बच्चो आज हम देखने वाले हैं एवियस क्लास्विक महाराष्टर स्टेट गोड़ फिर्स चाप्टर डाड़ अवर अवर सोलर सिस्टेम बच्चो यहां पर हम हमारे अर्थ के बारे में और हमारे सोलर सिस्टेम के बारे में आज हम यहां पर पढ़ने बाले हैं तो बच्चो मैं आपसे कोश्चन पूछता हूं कौन से वाला कोश्चन मान लीजिए आप अगर बाहर चले गए नाइट के समय में और आपने स्काई के तरफ देख लिया तो आपको क्या-क्या चीज़े वहा सकाय में जो भी चीज़े दिखाए देगी उसे हम कहते हैं heavenly bodies क्या कहते है बच्चो heavenly bodies कहते हैं या पिर उसे हम celestial object भी कहते हैं, ठीक है, celestial object भी कहते हैं, ठीक है, celestial object भी उसे हम कहते हैं, चलो मान ले, मैं आपसे सहमेत हूँ कि यार उसे celestial object कहते हैं, मैंने और एक question आपसे पूछना है, कि आपको एक काम करना है, क्या करना है, तो आपको पूरा एक one week तक, आपको क्या करना है, sky को observe करना है ठीक है तो आपको वहाँ पर देखना है कि कौन से जो चीजे है वो bright है कौन सी twinkle कर रही है उसका color क्या है उसका size क्या है क्या वो अपनी position को change कर रही है या आपको वहाँ पर लिख लेना है ओके बच्चो चलो अब देखो बच्चो यहाँ पर मैं आपसे एक और च heavenly bodies that twinkle are called the star मतलब जो heavenly bodies है जो twinkle करती है मतलब जो उसकी light कम ज्यादा होती रहती है ठीक है stars और they have their own lights यानि जो twinkle करते हैं और उनको खुद की light है ऐसे celestial object को हम कहते हैं star और हमारे solar system में एक ही star है that is the sun क्यूंकि उसके पास ही खुद की light हैं दूसरे जो चीज़े हैं उनके पास खुद की light नहीं है okay the sun is a star it closer to us than any other stars hence it appear we can we can brilliant it is bright light during the day we cannot see the other star अगर हम बच्चों कर बात करें हमारे star के बारे में तो हमारे solar system में सबसे नज़िक अगर कोई star है तो वह sun है तो इसके वाज़ेसे वह को हमें bigger and bright दिखाए देता है और डे के टाइम में इसका brightness सबसे ज़्यादा होता है इसके वज़े से डे के टाइम में हम दूसरे star को या फिर दूसरे planet को हम नहीं देख सकते इवन हम मून को भी नहीं देख सकते हैं अब आपको star समझ में आ गया कि क्या होता है अब यहां पर हम बात करें कि बच्चो planet होता है बच्चो देखो the heavenly bodies that do not twinkle are called the planet यानि ऐसी bodies जो twinkle नहीं करती है and planets do not have their own lights यानि ऐसे चीजें कि जिनके पास खुद की light नहीं होती है तो ऐसी चीजों को हम क्या कहते हैं तो ऐसी चीजों को हम planets कहते हैं ठीक है कहां से star थे यह आपको याद रखना है और अराउड the star यह चीज वह आपको याद रखने होगी कि जो प्लैनेट होते हैं वह सन के around करते हैं ठीक हैं वह क्या करते हैं सब्सक्राइब करते हैं इस चीजों को हम प्लैनेट कहते हैं प्लानेट करेंगे हमारे सोलर सिस्टीम के बारे में होती क्या है आगर आर्थ हमारी अर्थ का है बाच्चो प्लाने यह क्या करती है सब्सक्राइब लेती है संसी क्या करती है लाइट लेती है ठीक है इड मुज अराउंड देसं और ये अपको पता है कि जो हमारी अर्थ और क्या करती है और जब कोई भी प्लानेट संसे के अराउंड रिवाल करता है तो उसे हम कहते हैं revolution of the earth क्या कहते हैं बच्छो revolution of the earth कहते हैं ठीक है यह आपको यहाँ पर याद रखना है beside the earth यह देखो आप there are seven planets that revolve around the sun यानि हमारे sun के around earth को छोड़के साथ planet है जो revolve करते हैं आप वो कौन-कौन से क्या पर देखो बच्छो Mercury है Venus है Mars है Jupiter है Saturn है Uranus है and Neptune है यह कुछ planet है तो क्या करते हैं revolve करते हैं around the sun यह आपको यहाँ पर याद रखना है बच्छो ठीक है एकदम आसान है ठीक है चलो अब देखो बच्छों यह सारी से आपको पता चल गए अब हम बात करते हैं कि हमारे solar system के अबारे में हमारे solar system में जितने भी planets है वह सारे क्या करते हैं हमारे solar system का पार्ट है जिए जितने भी planet है जो sun के around revolve करते हैं वह सारी क्या है बच्छों हमारे solar system का पार्ट है और वो क्या करते हैं एक specific orbit में specific path में घूमते रहते रहते हैं तो मानेजिए यह sun है तो sun के around specific path होता है orbit होता है तो इसी orbit में यह planet घूमते रहते हैं ठीक है इसे हम क्या कहते हैं बच्छों अब ऐसा क्या है बच्छो हमारे इसे सर्पम में सबस्चाव सने का सट्राइट उस बाक्ष भंप है तो सटे लावा सब्सक्राइट इस बॉक्राइश का सटेलाइट इस ब्लानेट हैS do is the army of Pen closely उती है और यह क्या करते है इस केभी रिवाल आरौंड प्लाइट सदेलें इसी चीज एक्षय ऐसी occasion जो किक्रम Index गोंते हैं तो हमारा साथलाइट-प्रियुम्ता है तो नेट्रल साथ है है समझ में आगे है आपके बच्छों चलो इसके बाद आएब वैच्छों क्या है जो जोप अब drop planets होते क्या हैं देखो small heavenly bodies यानि small होती है heavenly bodies है वो क्या करती है sun के around revolve करती है ठीक है small heavenly bodies revolving around the sun ऐसी चीज़ों का हम कहते है dropped planet ठीक है अब यह जो drop planet होते हैं यह independently sun के around घूमते हैं independently ठीक है तो इसके वज़े से इसे हम drop planet के एते हैं क्यों कि यह चोटे हैं sun के around घूम रहे हैं independently घूम रहे हैं ठीक है और इसका अगर example अगर हम देना चाहे तो Pluto Pluto का है बच्चो एक drop planet है Pluto का है बच्चो एक dropped planet है यह भी आपको इहां पर याद रखना होगा ठीक है और इसका खुद का एक orbit होता है उनका ठीक है चलो उसके बाद हम बात करेंगे बच्चो यहां पर asteroid के बारे में ठीक है asteroid के बारे में तो asteroid क्या होते बच्चो अब asteroid क्या है between the planet Mars and Jupiter यह जूपिटर and Mars के बीच में ठीक है समझ में आ रहा है जूपिटर और Mars planet के बीच में एक बैंड है numerous small heavenly bodies का चुटे-चुटे अब्जेक का एक पट्टा है उसे हम बैंड कहते हैं ठीक है वहाँ पर क्या होता है धेर सारे चुटे-चुटे सब्सक्राइब करते हैं यह आपको यहाँ पर बच्चो थोड़ा सा याद रखना होगा ओके चलो कि यहाँ पर आप देख सकते हों यह हमारा सब्सक्राइब और सन के दूर बच्चो यहाँ पर एक चोटा सा प्लानेट है प्लूटो प्लूटो क्या कर रहा है एक स्पेसिफिक और्बिट में चोटा सा अब्जेक्ट रिवाल कर रहा है अराउंड दसन दैट्स वाइट बिकम आ ज्रॉप प्लानेट ठीक है अब हमने एस्ट्रॉइड की बात की दिया पर चिक है एस्ट्रॉइड के बारे में यह द पर आपको बता दू इस सन के सबसे नजदी का कौन सा प्लानेट है तो आपको बताएंगे आपर वेनस से वेनस के बाद सेकंड नेरेस प्लानेट तुदा सन उसके बाद बच्चो मार्स है यह आपको यहाद रखना है चिक है चलो और बच्चो नेक्स वाले सेशन में हम ग् ग्राविटी होती क्या है ठीक है तो चलो बच्चो थैंक्यू सो माच तो जोन इस सेशन नेक्स वीडियो में हम ग्राविटी के बारे में यहाँ पर डिसकस करने वाले हैं